Friend, welcome back. Friends, bank privatisation का बला फिलहाल टला, यानी कि अब पार्लियामेंट में विंटर सेशन में इस प्रकार का कोई बिल नहीं आने वाला है। 29 नवंबर से विंटर सेशन शुरू हुआ था, जो 23 दिसंबर को ख़त्म होने वाला था, लेकिन आज 22 तारीख को एक दिन पहले ही समाप्त हो गया। हालांकि पूरे महीने ये गतिरोध बना था, कभी पार्लियामेंट का दोनों हाउसेस लोकसभा और राज्यसभा ठीक से नहीं चलने पाया। पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी और पॉलिटिकल व्यूज़ की वजह से ये प्रॉब्लम आ रही थी और सरकार ने जो 26 सब्जेक्ट के बिल अमेंड करने के लिए लिस्टिंग किए थे, उसमें बैंक Privatisation बिल भी शामिल था, लेकिन ये बिना विंटर सेशन में आए हुए टेबल हुए ही ये समाप्त हो गया। अब ये आशंका समाप्त हो गई कि ऐसा कोई बिल विंटर सेशन में आएगा। हालांकि आपको बता दूं कि इस बारे में वित्त मंत्री ने अपने स्टेटमेंट में कहा था कि no cabinet decision on privatisation of two PSB. FM निर्मला सीतारमण, the cabinet has not taken any decision on privatisation of two public sector bank which the government had announced in budget 21-22. Parliament was informed on Tuesday in the Union Budget for financial 21-22, the government had announced the intent to take up privatization of two PSB in the year and approval of a policy of strategic disinvestment of public sector enterprises. Finance Minister Madam Sitharaman said in a written reply in Rajya Sabha on Tuesday, she was responding to a question on the privatization of two public sector banks. यानी ऐसा कोई डिसीजन भी नहीं हो पाया था और अब विंटर सेशन खत्म हो गया। लेकिन ये बला कब तक टला? हाँ, इन द कमिंग सेशन में जब पार्लियामेंट में अभी बजट सेशन चलेगा और बजट सेशन में ऐसा कोई बिल नहीं आने की आशंका है। और उसके बाद जैसा कि शेड्यूल्ड है कि यूपी इलेक्शंस फरवरी, मार्च या मई तक आप समझ लीजिए, ये आने की बिल्कुल संभावना नहीं है, क्योंकि गवर्नमेंट ऐसा कोई रिस्क नहीं लेना चाहेगी कि यूपी इलेक्शन के बीच में इस तरह का कोई बिल पार्लियामेंट में प्रेजेंट करे। यानी कि अगले माह, अगले साल जून 22 तक कोई भी बिल आने से रहा। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि यूएफबीयू यानी कि हमारे यूनाइट फोरम के लीडर्स चुपचाप बैठ जाएं, क्योंकि गवर्नमेंट ने अभी ऐसा कोई मंशा नहीं व्यक्त किया है कि हम डिसइन्वेस्टमेंट पॉलिसी के अंतर्गत दो पीएसबी बैंक का प्राइवेटाइजेशन नहीं करेंगे। किन्हीं परिस्थितियों से ये टल गया, किन्हीं परिस्थितियों से ये नहीं प्रस्तुत हुआ, लेकिन गवर्नमेंट ने ऐसा कोई गुड बाय नहीं कहा है। सो यूनाइट फोरम के यूनाइटेड फोरम के लीडर्स को जागरूक होना चाहिए और अपना कंटिन्यूअस एफर्ट्स करना चाहिए ताकि भविष्य में भी इसके आने की कोई आशंका न रहे और बैंक Privatisation के बारे में एकदम सिस्टम ही खत्म हो जाए कि अब बैंक Privatisation नहीं होना है। फ्रेंड्स, इसके अलावा एक नए नियम, आरबीआई का नया नियम बदलेगा। डेबिट क्रेडिट कार्ड से ऑनलाइन पेमेंट का तरीका मिलेगा और इसको Tokenization बोलते हैं। Tokenization का तात्पर्य यहाँ से ये है कि ऑनलाइन शॉपिंग करने वाले अधिकतर लोग अक्सर ई कॉमर्स वेबसाइट पर जैसे कि अमेजन, फ्लिपकार्ट, स्नैपडील और मिंत्रा अपने डेबिट और क्रेडिट कार्ड का डिटेल सेव करके रख देते हैं। लेकिन भारतीय रिजर्व बैंक एक नए नियम के चलते यह व्यवस्था पूरी तरह बदलने जा रही है। लेकिन इसके बदले में आपको कुछ ऑप्शन मिलेंगे। 1 जनवरी 2022 से ये आरबीआई आरबीआई का नया नियम लागू होगा। ऑनलाइन वेबसाइट से डिलीट होगी आपकी कार्ड डिटेल्स। कार्ड डाटा की चोरी रोकने में मिलेगी मदद। ऑनलाइन शॉपिंग करने वाले अधिकतर लोग अक्सर ई कॉमर्स वेबसाइट पर अपने डेबिट और क्रेडिट कार्ड का डिटेल सेव करके रख देते हैं ताकि पेमेंट के बाद उन्हें बार बार कार्ड डिटेल डालने का झंझट न हो। लेकिन भारतीय रिजर्व बैंक के एक नए नियम के चलते ये व्यवस्था बदलने जा रही है। डेटा चोरी रोकने के लिए आरबीआई का नियम। बीते कुछ सालों से कई वेबसाइट के डाटा लीक होने की खबरें सामने आई हैं। इसमें ई कॉमर्स और अन्य मर्चेंट साइट्स पर लोगों के डेबिट और क्रेडिट कार्ड के पहले से सेव डिटेल को लीक होने की भी जानकारी सामने आई है। इसी की संभावना को कम करने के लिए आरबीआई ने नया नियम बनाया है, जिसकी वजह से इन साइट्स पर सेव कार्ड्स की डिटेल 1 जनवरी 22 से अपने आप डिलीट हो जाएगी। 1 जनवरी 22 से आपके पास ये ऑप्शन आएंगे। जब आप अपने पहले से सेव कार्ड डिटेल वेबसाइट से हट जाएंगी तो खरीदारी करने के लिए डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड से पेमेंट करने के वक्त आपको हर बार इनकी पूरी डिटेल डालनी होगी। इसके अलावा आपको कार्ड के Tokenization का ऑप्शन भी मिलेगा। जानते हैं क्या है Tokenization? Tokenization का ऑप्शन, डेबिट और क्रेडिट कार्ड का Tokenization असली कार्ड डिटेल्स को एक कोड में बदल देंगे, जिस token कहा जाएगा। ये कोड आपके कार्ड डिटेल token की रिक्वेस्ट करने वाले और जिस डिवाइस से रिक्वेस्ट की गई है उसकी डिटेल्स का एक अनोखा कॉम्बिनेशन होगा। हाल ही में गूगल पे ने अपने प्लेटफॉर्म पर इसकी शुरुआत की है।
Tokenization की ओर बेहतर तरीके से समझने के लिए हम बताएँ कि इस प्रोसेस में किसी ऑनलाइन वेबसाइट पर अब आपके कार्ड का डिटेल सेव करने के बजाय सिर्फ ये token सेव करना होगा। ये token किसी एक वेबसाइट और किसी एक पेमेंट डिवाइस के लिए ही मान्य होगा। इस तरह आपके कार्ड की डिटेल सिर्फ कार्ड नेटवर्क और उसके जारी करने वाले के पास ही सेव होगी, इसके अलावा कहीं सेव नहीं होगी। इससे आपके कार्ड का डाटा लीक होने का खतरा कम हो जाएगा। कैसे करें कार्ड का Tokenization? हर बैंक और कार्ड कंपनी का Tokenization का एक प्रोसेस है, लेकिन इन सभी में कुछ सामान्य फीचर हैं। किसी कार्ड के Tokenization के लिए आप उस ई कॉमर्स या अन्य मर्चेंट वेबसाइट पर ऐप पर एक रिक्वेस्ट जनरेट करनी होगी। इसके बाद ये रिक्वेस्ट सीधे आपके बैंक और वीज़ा, रुपे जैसे कार्ड नेटवर्क को भेज दी जाएगी। वहाँ से मंजूरी मिलने के बाद आपके कार्ड से जुड़ा token मर्चेंट या इन ई कॉमर्स वेबसाइट को भेज दिया जाएगा। यानी कि ये आपकी प्रोसेस सेफ हो गया। आप कह सकते हैं कि अगर जो डाटा लीक होता है, with the tokenization the entities involved in the transaction do not have a to memorize what the card entails on either, and since it is converted into a unique token that facilities for the payment. यानी कि अब आपको डरने की ज़रूरत नहीं है कि ई कॉमर्स साइट से आपका डिटेल्स डाटा चोरी होने की संभावना है, क्योंकि ये एक यूनिक कोड token में चेंज हो जाएगा और आप इस token के जरिए अपना पेमेंट फैसिलिटेट कर सकते हैं। ये नियम 1 जनवरी 22 से लागू होना है, इसलिए आपका जानना जरूरी है। यानी कि अब हम थोड़ा सा रिलैक्स हो सकते हैं टिल द बैंक अपडेशन के पेंशन अपडेशन तक। बैंकर्स को एक Privatisation की बला टली है, लेकिन अभी पेंशन अपडेशन, 5 डे वीक और अन्य ऐसी कैसी बातें हैं जो अभी वेट करना है। थैंक यू फ्रेंड्स, फिर आपसे मिलते हैं नए अपडेट्स के साथ। तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद।